हेलो दोस्तों, मैं शालू आप सभी का स्वागत करती हूँ आप सभी के अपने चैनल Shalu Life Vlog में। कहिए कैसे हैं आप सभी? मैं तो बहुत अच्छी हूँ, आशा करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं आई हूँ किसी अच्छे ब्लॉग के साथ, किसी न्यू ब्लॉग के साथ। तो यहाँ पर आप सभी मुझे देख सकते हैं कि मैं क्या कर रही हूँ। यहाँ पर मैं अपने पैरों में रंग लगा रही हूँ और ये चाची जी हैं, पहले बड़ी मम्मी के पैरों में इन्होंने रंग लगाया और अब मम्मी के हाथों में ये नेल पेंट लगा रही हैं और मैं अपने पैरों में रंग लगा रही हूँ। रंग यानी पैरों वाला कलर जो होता है, गांव की भाषा में इसे रंगना बोलते हैं। तो आज कुछ ऐसा दिन है जिसके लिए सभी तैयार होती हैं और इसमें जो है पैर वाला रंग और हाथ में नेल पेंट और मतलब नई साड़ी, चूड़ी, सब मतलब सब कुछ एकदम न्यू न्यू होना चाहिए इस दिन के लिए। तो बस वही सब तैयार हो रही थी। तो मम्मी ने कहा कि तुम भी अपने पैर में रंग लगा लगा लो। मैंने कहा मम्मी लाओ पहले आप सभी के पैरों में मैं लगा देती हूँ, फिर मैं अपने पैरों में लगा लूँगी। उन्होंने कहा नहीं, आज हम व्रत हैं तो तुमसे अपना पैर नहीं टच करवाएंगे तुमसे, तो इसीलिए चाची जी उनको लगवा लगा रही हैं और मैं जो है खुद को लगा रही हूँ। तो आज जो है ना, आज एक स्पेशल दिन है। स्पेशल दिन यानी कि आज का दिन जो है बेटों के लिए है। तो आज पूजा देखकर आप सभी समझ गए होंगे कि ये छठ पूजा है, गांव का जो होता है ये छठ पूजा है। शुद्ध हिंदी भाषा में इसे ललही छठ बोलते हैं और ये एक व्रत है, एक पूजा है। इस दिन व्रत रहती हैं सारी औरतें। और कौन सी औरतें रहती हैं ये भी मैं बता दूं, जिनको बेटे होते हैं वो ये व्रत ज़्यादा करके रहती हैं और प्लस में वो सुहागन भी होनी चाहिए। तो जो सुहागन रहती हैं और जिनको पुत्र रहते हैं, ये व्रत उसी के लिए है, पुत्र के लिए ही। सब अपनी जो माएँ होती हैं वो अपने बेटों के लिए ही व्रत रखती हैं कि भगवान उन्हें मतलब तरक्की दें, कामयाबी दें, खुशी दें और लंबी उम्र दें, मतलब हर चीज़। तो इसीलिए जो है माँ जो होती हैं उनके लिए व्रत रखती हैं। और ये व्रत काफ़ी मतलब यूपी बिहार की साइड में तो काफ़ी मान्यता है इस व्रत की। आप सभी को तो पता ही होगा कि छठ पूजा की कितनी मान्यता है यहाँ। तो बस वही है। और यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि एकजुट होकर सारी औरतें जो हैं बैठी हुई हैं और यहाँ पर जो है छठ की कहानियाँ, छठ माता की कहानियाँ भी चलती हैं, गीत भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको जो जैसा आता है। और मैं वॉइस ओवर नहीं कर रही हूँ क्योंकि पीछे जो है कुछ काम चल रहा था जिसकी वजह से आवाज़ आ रही थी, तो कॉपीराइट आ सकता था, तो इसीलिए मैंने जो है नहीं किया ओपन, बट आप सभी को दिखा दे रही हूँ मैं। तो कुछ इस तरीके से होती है पूजा। पहले यहाँ पर पूजा किस चीज़ की होती है, छठ माता की। यहाँ पर जो है कुश जो रखा जाता है, आप सभी को तो पता ही होगा कुश क्या होता है। तो उसी में जो है जो मतलब औरतें होती हैं गांठ मारती हैं, और वो भी एक हाथ से गांठ मारना है, दोनों हाथ का यूज़ नहीं करना है, एक ही हाथ से। और इसमें चढ़ावे में प्रसाद में क्या चढ़ता है, इसमें जो है महुआ और तिन्नी का चावल। तिन्नी का चावल यानी जो तालाब होता है ना, हमने बचपन में काफ़ी सारे तालाब देखे हैं, उसमें जो धान उगते हैं उसे हम तिन्नी का चावल बोलते हैं गांव की भाषा में। अब शहर में क्या बोला जाता है इतना तो मुझे नहीं पता, लेकिन गांव की भाषा में उसे तिन्नी का चावल बोलते हैं। तो बस वही है, यहाँ पर जो है तिन्नी का चावल और महुआ और भैंस का घी, भैंस का दही और भैंस का दूध। दूध तो प्रसाद में नहीं चढ़ता है, लेकिन हाँ भैंस का घी, भैंस का दही और महुआ और तिन्नी का चावल, ये सब कॉम्बिनेशन करके जो है प्रसाद चढ़ता है। और ये सब रिकॉर्ड करते टाइम मैंने सोचा थोड़ा गांव की ग्रीनरी रिकॉर्ड की जाए। वैसे कितना अच्छा लग रहा है, कितना खूबसूरत लग रहा है, है ना? लग रहा है किसी फिल्म के लोकेशन पर हम आ चुके हैं। सच में बहुत ही खूबसूरत लगता है ये नज़ारा गांव में, और ये शहर में नहीं देखने को मिलेगा। तो जैसा मैंने बताया कि इसमें जो है यही प्रसाद चढ़ता है और सारा दिन औरतों को यही खाकर रहना भी पड़ता है और भैंस का दूध पीना पड़ता है बस। ना चाय पी सकते हैं, ना कुछ खा सकते हैं, मतलब खेत ना मतलब खेत में जा सकते हैं, ना कुछ फल या फिर मतलब फलाहार ऐसा कुछ नहीं खा सकते हैं। सिर्फ तिन्नी का चावल उबाल कर दूध में डालकर या फिर दही में डालकर या फिर महुआ या फिर घी भैंस का, इन सब में से जो भी खाएं वो तो वो खा सकती हैं। और बस इतना ही रहता है इसमें पूरा दिन। और खेत में बिल्कुल नहीं जाना है, इसमें यही वर्जित है कि खेत में नहीं जाना है। और इसकी बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ भी हैं दोस्तों, मैं आप सभी को ज़रूर बताऊंगी कभी। इसकी बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ हैं छठ माता की फ़िलहाल। और छठ माता जो है सारी जो हैं सुहागनें जो हैं एकत्रित होकर ही पूजती हैं। ये नहीं कि ए, एक सुहागन जो है अपने घर में पूजा कर ले, मतलब एक जो है औरत अपने घर में पूजा कर ले, ऐसा नहीं है। सारी औरतें जो है इकट्ठा होकर छठ माता की पूजा करती हैं। और यहाँ जो जहाँ पूजा हो रहा है यहाँ पर शंकर भगवान की शिवलिंग है, प्रतिमा है। और आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ से दिख रहा है हनुमान जी की भी एक प्रतिमा है। तो वहीं पर जो है इन सब ने कुश को जो है ज़मीन में गाड़ दिया है, उसके बाद वहाँ पर पूज रही हैं। और इनका पूजन मतलब बहुत ही सिंपल होता है, बहुत लोग जैसे करना चाहें, जिसकी जैसी भक्ति होती है। हमारे यहाँ तो कुछ इसी तरीके से होता है। और देखिए आप सभी तो सामने बैठी मम्मी को तो पहचान ही रहे हैं, ये मेरी मम्मी है। और उधर चाची जी पिंक और वाइट गोटेदार साड़ी में बैठी हुई हैं, ब्लैक कलर की साड़ी है उनकी। तो मम्मी और चाची जी दोनों व्रत हैं मेरे घर में, मैं नहीं हूँ, प्लीज़ आप सभी ये मत सोचिएगा मैं व्रत हूँ, मैं बस ऐसे ही तैयार हो रही थी। मैं मतलब हमारे यहाँ मैंने बताया था ना किसी का देहांत हो गया तो सुदक पड़ चुका था, तो अभी वो सुदक मतलब ख़त्म हो गया है, तो फिर मम्मी ने कहा तुम भी लगा लो, क्योंकि ये सुहाग सुहागनों का होता है ना पैरों का रंग, तो इसीलिए मम्मी ने कहा तुम भी इसे लगा लो। और हाँ दोस्तों, जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हों, मेरा उन सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और अब यहाँ पर पूजा ख़त्म होने के बाद अपने से बड़ों से आशीर्वाद लेते हैं, जो व्रत रहते हैं एक दूसरे को प्रसाद एक्सचेंज करते हैं। यहाँ पर आप मेरा ले लो तो वो अपना उनको देती हैं, तो कुछ इस तरीके से सब एक दूसरे का आशीर्वाद लेते हैं और फिर अपने घर को चले जाते हैं। बस इतना ही होता है और फिर दिन भर यही करना रहता है। और देखिए सब कैसे एक दूसरे से प्रसाद मांग रही हैं, सब कैसे एक दूसरे का पैर छू रही हैं, जो बड़ा है यहाँ पर जिससे। तो बस यही होता है इस पूजा में। I hope आप सभी को मेरा आज का ब्लॉग, आज का वीडियो जो है अच्छा लगा हो, because गांव की चीज़ें तो शहर में नहीं देखने को मिलती हैं। तो उसके लिए प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। आप सभी लाइक नहीं करते हो यार, क्या कर रहे हो? प्लीज़ एक लाइक he तो करना है, जल्दी जल्दी कमेंट करिए और लाइक करिए। और बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, आप सभी ने इतना सपोर्ट दिया, इतना साथ दिया अपना। और यहाँ पर जो है सब एक दूसरे का आशीर्वाद ले चुकी हैं। और अब मैं भी अपने ब्लॉग का करती हूँ एंड, और फिर मिलूँगी आप सभी से अपने किसी न्यू ब्लॉग वीडियो में और, और कुछ अच्छे अच्छे वीडियो लेकर, और कुछ मतलब गांव की कोई ऐसी रीत, कोई ऐसी प्रथा या कुछ ऐसा ज़रूर लेके आऊँगी। तो अब मैं आप सभी से लेती हूँ इजाज़त और फिर मिलूँगी अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye and take care. और हाँ, एक बार प्रेम से बोलिए छठ माता की जय।